देखिए, कल से ये बात बार बार आम आदमी पार्टी बता रही है कि ना सिर्फ मनीष सिसोदिया जी को गिरफ्तार किया है, बल्कि आम आदमी पार्टी के लगभग 80% नेतृत्व को पुलिस ने गिरफ्तार कर रखा है। पूछा जाता है तो केंद्र सरकार कह रही है कि नहीं, डिटेन किया है। मैं जानना चाहता हूं, डिटेंशन एक घंटे की होती है, दो घंटे की होती है, तीन घंटे की होती है, अभी 24 घंटे हो जाएंगे। क्या 24 घंटे कोई पुलिस इतने बड़े-बड़े नेताओं को तो छोड़िए, किसी आम आदमी को भी डिटेन कर सकती है? क्या कोई कानून में प्रावधान है? नहीं है। अगर इतनी देर तक आपने किसी को अरेस्ट किया हुआ है तो ये गैर कानूनी है। अब तक आपको उनको कोर्ट में पेश करके बताना चाहिए था कि आपने किन धाराओं में और किस कारण एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को गिरफ्तार किया हुआ है। दिल्ली के एक सीनियर मिनिस्टर गोपाल राय जी को गिरफ्तार किया हुआ है। दिल्ली प्रदेश के अध्यक्ष हैं गोपाल जी, उनको गिरफ्तार हैं वो। संगठन का काम आदिल अहमद खान देखते हैं, उनको गिरफ्तार किया हुआ है। दर्जनों विधायक और चुने हुए पार्षद आज पुलिस द्वारा गिरफ्तार हैं और कल से गिरफ्तार हैं। सारी की सारी रात उन्होंने थाने में काटी है, अभी तक पुलिस ने उनको नहीं छोड़ा है। हमारे डिस्ट्रिक्ट इंचार्जेस गिरफ्तार हैं, हमारे लोकसभा के संयोजक गिरफ्तार हैं। कहा जा सकता है कि संगठन का हर वो आदमी जो अहम है उसको कल से केंद्र सरकार ने सलाखों के पीछे डाला हुआ है। ये संकेत क्या हैं? ये संकेत तो बहुत खतरनाक संकेत हैं। ये तो इमरजेंसी के संकेत हैं। जो इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी में किया था वो आज केंद्र सरकार और मोदी जी की सरकार कर रही है कि आपने सब बड़े नेताओं को बिना बात जेल के पीछे डाला हुआ है। ये गलत है और हम केंद्र सरकार से जवाब चाहेंगे कि किस आधार पे आपने हमारे शीर्ष नेतृत्व को गिरफ्तार करके सलाखों के पीछे डाला हुआ है। आज सारे अखबार मैंने पढ़े, अंग्रेजी के भी पढ़े, हिंदी के भी पढ़े कि क्या कुछ नया मिल गया मनीष सिसोदिया जी के खिलाफ कि उनको उनकी गिरफ्तारी करनी पड़ गई। मैं आप लोगों से भी जानना चाहूंगा, कोई किसी को पता हो तो हमें बताइएगा। वही बासी कहानी जो सीबीआई पिछले मई 2022 से गा रही है, वही कहानी है। अब मुझे ये जानना है कि गिरफ्तारी करने की क्या जरूरत थी? क्या वो देश छोड़ के भाग रहे थे? वो पिछले 10 महीने में नहीं भागे, आगे भाग जाते। क्या वो किसी गवाह को, किसी सबूत को नष्ट कर रहे थे? पिछले 8 महीने में बहुत मौका था उनको करने का, वो कर सकते थे, उन्होंने नहीं किया, तो अब क्या कर देंगे?
क्या कोई नया सबूत मनीष सिसोदिया जी के खिलाफ मिला है? ऐसा कोई सबूत नहीं मिला। सारी फाइलें सीबीआई के पास हैं, सारी नोटिंग फ़ाइल सीबीआई के पास हैं, कुछ नहीं मिला। और सबसे बड़ी बात जो अखबारों में मुझे पता चली वो ये थी, वो कह रहे हैं साहब जो ये पॉलिसी बनाई गई इसमें भ्रष्टाचार हुआ है। ये सब लोग जानते हैं कि ये पॉलिसी अगर किसी ने अप्रूव की है तो वो तो अनिल बैजल साहब हैं, एलजी साहब हैं, जिनको केंद्र सरकार ने नियुक्त किया है। उन्होंने इस पॉलिसी को अप्रूव किया और उन्होंने इस पॉलिसी को नोटिफाई किया। तो 10 महीने से सीबीआई क्या कर रही है? क्यों नहीं उन्होंने अभी तक अनिल बैजल साहब से पूछताछ की? सिर्फ और सिर्फ झूठ का पुलिंदा है, कोई सबूत मनीष सिसोदिया जी के खिलाफ नहीं है और केंद्र सरकार आम आदमी पार्टी के ऊपर अत्याचार कर रही है, जनता देख रही है। आज आम आदमी पार्टी के लोग और मनीष सिसोदिया जी को प्यार करने वाले लोग भारतीय जनता पार्टी के मुख्यालय पे एक शांतिपूर्ण प्रदर्शन करने के लिए इकट्ठा होंगे। आप सबसे भी मेरी गुजारिश है कि आप कवर कीजिएगा और दिखाइएगा किस तरीके से जो है केंद्र सरकार आम आदमी पार्टी को कुचलने की कोशिश कर रही है।